तो व्हाट्सअप दोस्तों, मेरा नाम है साहिल सिंह और आप देख रहे हो अपना TECH SAHIL TRICKS। So basically आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अपना पीसी या फिर laptop का जो VRAM का होता है ना, उसको कैसे इंक्रीज किया जाए, Dedicated Video Memory को होता है ना, उसको कैसे इंक्रीज किया जाए। अब देखो भाई लोग, अगर आप लोग इसको बढ़ा दोगे ना, तो अगर कोई गेम आप लोगों का पीसी में लैग कर रहा है, हैंग कर रहा है, या कोई ऐसा काम है जिसमें आप लोगों को थोड़ा VRAM का ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है कोई काम में, तो उस कंडीशन में ना अगर आप लोग इसको बढ़ा दोगे तो वहाँ पर जो आप लोगों का लैग है ना, वो काफ़ी हद तक नहीं देखने को मिलेगा। तो कैसे जो VRAM को है ना अपना पीसी laptop का, उसको इंक्रीज़ किया जाए, कंप्लीट प्रोसेस हम लोग जानेंगे। बहुत आसान तरीका है, बहुत सिंपल तरीका है, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। कैसे बढ़ाते चलिए बात करते हैं। मगर उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल में न्यू विजिट किए हो ना, तो मतलब आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लेना, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब एक लाइक ना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा कीमती है। और हाँ, इस वीडियो के रिगार्डिंग या किसी और वीडियो के रिगार्डिंग किसी भी टाइप का डाउट हो तो आप लोग हमें instagram पे पूछ सकते हो। आईडी मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, वहाँ जाओ, मैसेज करो, कुछ भी डाउट होगा, कुछ भी चीज़ पूछना होगा, मैं वहाँ से पर्सनली आप लोगों से बात करूँगा और उसको सॉल्व भी कर दूंगा। मगर हाँ, instagram पे फॉलो जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो भले चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहला मेथड है जिससे कि Dedicated Video Memory increase हो सकता है, तो उसके लिए तो आप लोगों को बायोस के अंदर जाना पड़ेगा। अब बहुत सारे लोग होते होंगे जिनको बायोस ओपन करने नहीं आता होगा अपने पीसी laptop का जो बायोस होता है उसको, तो उसके लिए मैंने अभी हाल ही में एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, तो आप लोग उसको जा करके देख सकते हो। तब जा करके इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि बायोस ओपन करना अलग अपने में ही एक अलग टॉपिक है, वो बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, इसीलिए एक वीडियो में लंबा नहीं बता सकता, मैं नॉर्मल बस ओवरव्यू दे दूंगा कि बायोस ओपन आप लोग ऐसे कर लीजिएगा, ठीक है। तो उस वीडियो को जाके जरूर देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बायोस में जाने के लिए अपना पीसी को यहाँ से कर लीजिएगा ऑफ। बायोस ओपन करने के लिए सबके पीसी laptop में एक सेपरेट बटन होता है। ज़्यादातर जो बटन होता है वो डिलीट बटन होता है, या तो एफ ट्वेल्व होगा, या तो एफ इलेवन होगा, या तो एफ टेन होगा, या तो एफ नाइन होगा, एफ टू होगा, या ई एस सी बटन होगा ज़्यादातर, बट दूसरा भी हो सकता है, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ उस वीडियो को देख लीजिएगा बायोस ओपन करने का, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। अब मेरा जो बायोस ओपन करने का बटन है वो डिलीट बटन है, तो आप लोगों का बटन कौन सा है वो देख लीजिएगा अपना पीसी laptop के अकॉर्डिंग, तो ठीक है। अब बायोस ओपन करने के लिए पीसी का ऑन वाला पीसी laptop जो भी है बंद कर दिए थे हम लोग, ऑन का बटन दबा दीजिएगा। यहाँ से हम लोग ऑन का बटन अपने पीसी laptop का दबा दिए, जैसे ही दबा देंगे तो अपना जो बायोस ओपन करने का बटन है ना उसको प्रेस करते रहना है, प्रेस करते रहना है, याद से ध्यान रहे। यहाँ पर ही जैसे ही पीसी laptop का ऑन वाला बटन दबाओगे ना, अपना बायोस का जो बटन है उसको यहाँ से प्रेस करते रहना। तो मैं यहाँ से प्रेस कर दे रहा हूँ और ये मेरा बायोस खुल कर यहाँ पर ही आ गया। इस सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। अब ज़्यादातर जो पीसी laptop यूज़र होंगे उनका इसी टाइप का जो बायोस होगा वो दिखता होगा। बट कुछ कुछ होंगे जिनका थोड़ा सा आसूस हो गया, गीगाबाइट हो गया, एमएसआई वगैरह का पीसी laptop वगैरह होगा, तो उनका हो सके थोड़ा इंटरफेस अलग हो सकता है। बट जो सेटिंग वगैरह जो मैं आप लोगों को करने के लिए बोलूँगा इस वीडियो में, वो सेटिंग आप लोगों का किसी भी पीसी laptop में काम कर जाएगा, तो वो देख लीजिएगा। अब बायोस के अंदर आ जाने के बाद ना एक सेटिंग होता है जिसका नाम है डीवीएम फिक्स्ड मेमोरी करके या फिर डीवीएम प्री एलोकेटेड मेमोरी करके लिखा हुआ होता है बायोस के ही अंदर। आप लोगों को उसको डीवीएम प्री एलोकेटेड मेमोरी करके कहीं लिखा रहेगा या फिर डीवीएम फिक्स्ड मेमोरी करके उस सेटिंग को खोज लीजिएगा। हो सके आप लोगों का एडवांस सेटिंग, ये जो ऑप्शन है ये ग्राफिक्स का ऑप्शन है, तो हो सके अगर आप लोग एडवांस वगैरह ऑप्शन में आओगे तो ग्राफिक्स कॉन्फ़िगरेशन वगैरह करके लिखा रहेगा, तो उसके अंदर भी हो सकता है। बट मेरा यहाँ पर कोई ग्राफिक्स कॉन्फ़िगरेशन करके नहीं दिया, मेरा अलग से उसका एक ऑप्शन दिया हुआ है जो कि मेरा चिपसेट वाला ऑप्शन के अंदर दिया, आप लोगों कहीं पर भी हो सकता है, तो वो अपने मुताबिक खोज लीजिएगा। मेरा जो ऑप्शन है डीवीएम फिक्स्ड मेमोरी करके लिखा हुआ, मेरा जो है वो चिपसेट के अंदर दिया हुआ है, यहाँ पर ही नॉर्थ ब्रिज के अंदर, तो मैं इसके अंदर आ जाऊंगा और यहाँ देख सकते हो डीवीएम फिक्स्ड मेमोरी करके ये वाला आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब ये वाला ऑप्शन में आप लोग आओगे ना, यहाँ पर ये वाला देख देख सकते, तो यहाँ पर ही ध्यान देना है, जो ये वाला जो मेमोरी दिया है ना आप लोगों को बस इसको छेड़छाड़ करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हो, इसमें क्लिक कर देंगे और यहाँ पर ही मेरे को तो तीन ऑप्शन दिया है, हो सके आप लोगों को और भी ऑप्शन मिल सकता है, बहुत सारा जो मेमोरी का ऑप्शन है वो लिखा हुआ रह सकता है, तो वो भी मैं बता दूं क्या करना है। अगर आप लोगों का एक जी बी रैम, आप लोगों का पीसी laptop में एक जी बी रैम दिया हुआ है, तो उस कंडीशन में यहाँ पर ही जो आप लोगों को सेलेक्ट करना है वो one twenty eight M B select करना है। अगर पीसी laptop में दो जी बी रैम आप लोगों का है तो वहाँ पर ही जो सेलेक्ट करना है वो two fifty six M B select करना है। अगर आप लोगों का पीसी laptop में चार जी बी रैम दिया हुआ है तो वहाँ पर ही पाँच सौ बारह एम बी सेलेक्ट करना है। मेरा तो पाँच सौ बारह एम बी दिया हुआ नहीं है तो मैं यहाँ पर ही मैक्सिमम सेलेक्ट करूँगा, ओके। बट अगर आप लोगों का वही अगर आप लोगों का चार जी बी रैम है तो पाँच सौ बारह एम बी सेलेक्ट कर दीजिएगा। अगर आठ जी बी रैम है या आठ जी बी रैम से ज़्यादा है तो वहाँ पर ही उस कंडीशन में ten twenty four M B यानी कि एक जी बी यानी कि ten twenty four M B select करना है। अगर आप लोगों का एट जी बी रैम है पीसी laptop में, अगर आप लोगों का एट जी बी रैम है या फिर एट जी बी रैम से ज़्यादा है तभी सेलेक्ट करिएगा उतना। मेरे पीसी laptop में छः जी बी रैम है तो मेरा मैक्सिमम वाला ऑप्शन दिया तो मैं यहाँ मैक्सिमम सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। ये सब कर दोगे, कोना में ही आप लोगों का दिख जाएगा कि कौन सा बटन से जो सेटिंग वगैरह है वो सेव होता है। तो मेरा जो सेटिंग सेव होता है वो एफ फोर से सेव होता है, तो मैं यहाँ पर ही अपना कीबोर्ड से जो है ना वो एफ फोर प्रेस कर दूंगा और यहाँ पर ही सेव कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर ही एंटर प्रेस कर दूंगा। तो पीसी रिस्टार्ट होगा, थोड़ा सा आप लोगों को देखना पड़ेगा, पीसी एक दो बार रिस्टार्ट होगा और फिर जो पीसी नॉर्मली ऑन है वो हो जाएगा। और एक बात, ये चीज़ करने से आप लोगों का पीसी को कोई इफेक्ट वगैरह नहीं पड़ेगा, तो आप लोग डरना मत, बहुत सारे लोग डरते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, मैं बहुत समय से इसको यूज़ कर रहा हूँ।
बट हाँ, यहाँ पर आप लोगों का एक कंडीशन में ये जो है वो इफेक्ट हो सकता है आप लोगों का पीसी laptop. आप लोगों को सेटिंग वगैरह एकदम ध्यान से करना है। अगर जहाँ पर ही DVMT pre allocated memory, DVMT fixed memory या फिर UMA frame buffer size करके लिखा हुआ है ना, उसी को बस आप लोगों का उसी का वैल्यू को चेंज करना है, कहीं और का मत करिएगा ना तो फिर प्रॉब्लम भी आ सकता है। तो ये बात ध्यान रखना है बस आप लोग।
तो पीसी जो है आप लोगों का नॉर्मली जैसे ऑन होता है ना, सेटिंग वगैरह कर देने के बाद वो वैसे ही ऑन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम वगैरह नहीं आएगा। जैसे कि यहाँ पर ही अभी मेरा पीसी ऑन हो गया। तो ये था आप लोगों का पहला मेथड।
सर्च बॉक्स है, सर्च बॉक्स के यहाँ पर ही आ जाना है और यहाँ पर ही टाइप करना है रजिस्ट्री एंट्री करके। तो यहाँ पर ये रजिस्ट्री एंट्री करके हम लोग टाइप कर देते हैं और यहाँ यस कर दीजिएगा। तो इस टाइप का यहाँ पर ही जो है आप लोगों का इस टाइप का ऑप्शंस वगैरह वाला सेटिंग खुल करके आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर ही देख सकते हो। करंट यूजर, एच की लोकल मशीन, एच की यूजर्स, तो मतलब बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पर ही देखने को मिल जाएगा। आप लोगों को जो आना है वो एच की लोकल मशीन के अंदर आ जाना है, जैसे कि यहाँ पर ही देख सकते हो। इसको एक्सपेंड कर देना है ये वाला एरो का बटन को क्लिक करके। जैसे इसमें क्लिक कर दोगे एच की लोकल मशीन में आ जाएगा। यहाँ पर इसको एक्सपेंड कर दीजिएगा तो इस टाइप का और अंदर का सेटिंग आ जाएगा। यहाँ मिलेगा सॉफ्टवेयर वाला एक सेटिंग, इसको भी थोड़ा एक्सपेंड कर दीजिएगा ये वाला एरो को क्लिक करके, और यहाँ बहुत सारा आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ मिलेगा आप लोगों को एक ऑप्शन जो कि होगा इंटेल। इंटेल में क्लिक कर दीजिएगा और इसको भी एक बार एक्सपेंड कर दीजिएगा। बस इंटेल में क्लिक करिएगा, ये जो इंटेल है ना, इंटेल में राइट क्लिक करिएगा और यहाँ मिलता होगा न्यू, न्यू में आ जाना है और यहाँ पर एक की में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर एक न्यू फोल्डर बनाने के लिए एक आ जाएगा। तो यहाँ पर जो आप लोगों को न्यू फोल्डर बनाना है, जो कि यहाँ पर न्यू फोल्डर बनाना है जी एम एम नाम से, जैसे कि देख सकते हो मैंने यहाँ पर ही जी एम एम नाम से एक न्यू फोल्डर बना दिया। इंटेल में राइट क्लिक करिएगा, न्यू में जाइएगा, की में जाइएगा और फिर एक न्यू फोल्डर बना लीजिएगा जी एम एम के नाम से। तो जी एम एम नाम का जैसे आप लोग बना दोगे ना, ये वाइट वाला एरिया में जी एम एम में क्लिक करने के बाद ये वाइट वाले एरिया में आ जाइएगा और यहाँ पर आप लोगों को राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके ये न्यू का एक ऑप्शन मिलेगा, ये न्यू में आप लोगों को मिलता होगा डीवर्ड करके, जैसे कि देख सकते डीवर्ड करके 32 बिट, इसमें क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप लोग इसमें क्लिक कर दोगे तो इस टाइप का ये वाला आ जाएगा। यहाँ पर ही नाम दे देना है dedicated segment size. Dedicated segment size का जो डी है ना, डेडिकेटेड का डी कैपिटल रहेगा, सेगमेंट का एस कैपिटल रहेगा और साइज का भी एस कैपिटल रहेगा। तो ठीक है, हम लोग यहाँ पर ही डेडिकेटेड सेगमेंट साइज करके लिख, डेडिकेटेड सेगमेंट साइज करके आप लोग यहाँ पर लिख दीजिएगा तो इस टाइप का आ जाएगा, जैसे कि देख सकते हो। स्पेलिंग देख लीजिएगा और सेम टू सेम ऐसे लिखिएगा, एक जरिए भी अलग इधर उधर मत करिएगा। यहाँ मिलेगा वैल्यू डाटा। अब यहाँ पर आप लोगों को एकदम ध्यान देना है, अगर आप लोगों का पीसी laptop में एक जीबी रैम दिया हुआ है, अगर एक, अगर आप लोगों का पीसी laptop में एक जीबी रैम है, सिर्फ एक जीबी रैम, तो उस कंडीशन में 128 यहाँ पर ही लिख दीजिएगा। अगर आप लोगों के पीसी में दो जीबी रैम है तो यहाँ पर ही 256 एमबी लिख दीजिएगा।
अगर आप लोगों का पीसी में चार जी बी रैम दिया हुआ है तो यहाँ पर अगर आप लोगों का पीसी laptop में तीन जी बी रैम है तो तीन जी बी रैम वालों के लिए भी टू फिफ्टी सिक्स रैम ही आप लोगों को देना है। अगर आप लोगों का पीसी laptop में चार जी बी रैम दिया है तो यहाँ पर ही पाँच सौ बारह एम बी यानी कि एक जी बी के आसपास होता है, तो आठ जी बी रैम वालों के लिए टेन ट्वेंटी फोर लिख देना है। बट अगर आप लोगों का सोलह जी बी रैम है ना तो उस कंडीशन में ट्वेंटी फोर्टी एट यहाँ पर ही टाइप कर देना है। अब मेरा पीसी में जो है वो छः जी बी रैम है तो उस कंडीशन में मैं यहाँ पर ही सिक्स फोर्टी टाइप करूंगा, तो वो आप लोग अपने मुताबिक देख लीजिएगा। जैसे आप लोग ये यहाँ पर ही टाइप कर दोगे, हेक्साडेसिमल में ये टिक होगा, इसको टिक हटा करके डेसिमल में कर दीजिएगा। जैसे कि देख सकते हो हेक्साडेसिमल में होगा, इसको डेसिमल में कर दीजिएगा और यहाँ पर ही ओके में क्लिक कर दीजिएगा। बस आप लोगों को इतना ही करना है। फिर ये सब को आप लोगों को हटा देना है और बैक चल जाना है। एक बार पीसी को अपना रिस्टार्ट कर दीजिएगा और रिस्टार्ट कर देने के बाद ना थोड़ा सा आप लोग देखो कि पहले से जो पीसी लगा जो रैम वगैरह VRAM वो इंक्रीज हो गया और थोड़ा सा आप लोगों को VRAM वाला प्रॉब्लम वो सॉल्व हो गया और थोड़ा सा अच्छा चल रहा है पहले से। अगर अभी भी आप लोगों का सॉल्व नहीं हुआ तो इसका मतलब जो ग्राफिक्स ही है ना वो ही आप लोगों का पावरफुल नहीं है, वो ही आप लोगों का लो है, तो आप लोगों को तो फिर एक एक्सटर्नल एक graphics card फिर अच्छा खासा चाहिए ही चाहिए होगा, तो वो बात अलग हो गया। तो एक बार आप लोग एक बार इसको जरूर ट्राई करके देखिएगा और मेरे को बताइएगा कि काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो उम्मीद है कि भाई लोग आप लोगों की वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो भाई वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पहली बार आया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लीजिएगा। तो भाई चलिए फिर इस नई वीडियो को लेकर, इस वीडियो के रिगार्डिंग या किसी और वीडियो के रिगार्डिंग किसी भी टाइप का डाउट हो तो आप लोग हमें instagram पे पूछ सकते हो। आईडी आप लोगों को मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बाय बाय।